तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ samsung गैलेक्सी में जो एक ऐप होती है रिमाइंडर ऐप, दोस्तों उसके अंदर एक नया अपडेट आया है। नए अपडेट के साथ नए फीचर एड ऑन किए गए। तो क्या ये नए फीचर एड ऑन किए गए हैं samsung reminder app में, उसके बारे में आगे आपको बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल जरूर Subscribe कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा देना और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलना। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बता रहा हूँ samsung reminder app के नए अपडेट के बारे में। तो उसके लिए जाना है आपको अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाएंगे, अपडेट मेन्यू में या अपडेट वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो आप देखेंगे आपको एक नया अपडेट अवेलेबल मिल रहा होगा samsung reminder app का, जो कि आप देखेंगे ये नवंबर में अपडेट आया था और ये मैं आपको आज बताने वाला हूँ। इस अपडेट में आप देखेंगे क्या नए फीचर एड ऑन किए गए। जैसा कि आप देखेंगे इस अपडेट में तीन नए फीचर एड ऑन किए गए। Support simple list view mode, support reminder list that contain complete reminder and support the today category. और इस वर्जन का नाम है 12.4.01.12000। तो पहले तो कर लेते हैं इसको अपडेट। अपडेट होने के बाद बताता हूँ क्या नए चेंजेस किए गए हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों ये हो चुका है अपडेट। अपडेट होने के बाद बता रहा हूँ सबसे पहला जो फीचर दिया गया है support simple list view mode. अगर आप इसको ओपन करेंगे तो आपको ये यहाँ पर ऐसा दिख रहा होगा। तो आप इसको व्यू को, अगर आपने बहुत सारे यहाँ पर रिमाइंडर लगाए होंगे तो आपको सब ऐसे ही दिखेंगे। तो आप इसको सिंपल लिस्ट जैसे भी दे सकते हैं। यहाँ जाएंगे थ्री डॉट्स पे, यहाँ जाएंगे व्यू पे, और आप यहाँ इसको लिस्ट के फॉर्म में भी कर सकते हैं, जो कि पहले हाईलाइट हो रहे थे वाइट वाइट, वो हट गए। ये सिंपल लिस्ट के फॉर्म में आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। तो सबसे पहला फीचर ये एड ऑन किया गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप सेकंड फीचर देखेंगे क्या दिया गया, supports reminder list that contain complete reminder. तो आप यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, जो रिमाइंडर पहले प्रीवियसली कंप्लीट हो चुके हैं या फिर पहले एक्सपायर हो चुके हैं, रिमाइंडर यूज हो चुके हैं, वो अगर आपको देखना हो आपको लिस्ट व्यू में, तो वो भी आप देख सकते हैं। यहाँ थ्री डॉट्स पे जाएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा शो कंप्लीट रिमाइंडर। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो जो भी कंप्लीट हो चुके हैं वो सब आपको यहाँ पर दिख जाएंगे और सब क्रॉप अंडरलाइन से क्रॉस होकर दिख जाएंगे, ताकि ये आपको पता लग जाए कि ऑलरेडी ये हो चुके हैं। तो सेकंड जो फीचर है वो ये है। ये मेरे पास कम है, हो सकता है आपके पास ज़्यादा हो तो आपको इजीली फाइंड हो जाए। उसके बाद दोस्तों जो थर्ड फीचर दिया गया है सपोर्ट the today category वाला ऑप्शन। यहाँ पर ओपन जाएंगे तो अब आपको यहाँ पर टुडे कैटेगरी का ऑप्शन दे दिया गया है कि भाई टुडे आपका अभी ये वाले रिमाइंडर अभी इन फ्यूचर आने वाले हैं, आपको ये यहाँ पर भी मिलेगा। ऊपर भी आपको बताएगा one reminder left for today, और यहाँ पर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर भी आपको टुडे का रिमाइंडर मिलेगा। मतलब कि एक टुडे का एक कैटेगरी बना दी है ताकि आप अच्छे से पता लग सके भाई आपका कोई रिमाइंडर अभी पेंडिंग है। दोस्तों यही तीन नए फीचर यहाँ पर एड ऑन किए गए samsung reminder app में, जो कि मैंने आपको बताया। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you.
दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, और अगर आपको लगता है दोस्तों वीडियो में कुछ कमी है तो वो डिसलाइक भी कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं, या फेसबुक पे भी आप मुझे डीएम कर सकते हैं। तो और सबसे ज़रूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को जरूर Subscribe कर लिया करो और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा देना। तो thank you दोस्तों।